प्रिय मित्रों, हैप्पी ईस्टर, हालेलुया, आमीन। यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा। आज ईस्टर का दिन है। आहा हा, हालेलुया, नाचो गाओ, क्योंकि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा है। और आज मैं इसी के बारे में आपके सामने परमेश्वर के वचन से बड़ी खुशी के साथ कहूँगा। हमने गुड फ्राइडे के समय देखा कि यीशु मसीह हमारे लिए बलिदान हुआ, वो मर गया और तीसरे दिन वो मुर्दों में से जी उठा। और ईस्टर के दिन हम विश्वास करते हैं कि वो हमारे लिए जी उठा। उसी के बारे में मैं कुछ बात कहना माँगता हूँ। पहली बात, पुनरुत्थान के तथ्य, पुनरुत्थान के तथ्य। और इससे पहले कि हम पुनरुत्थान के तथ्य देखें, पुनरुत्थान की महत्वता कितनी है। पहला कुरिन्थियों उसका पंद्रहवां अध्याय, पहला कुरिन्थियों उसका पंद्रहवां अध्याय बारह से बीस मैं आपके लिए पढ़ूँगा, आप ध्यान से सुनिए। यहाँ लिखा हुआ है, सो जबकि मसीह का यह प्रचार किया जाता है कि वह मरे हुए में से जी उठा, तो तुम में से कितने क्यों कहते हैं कि वह मरे हुओं का पुनरुत्थान हो ही नहीं सकता। हम देखते हैं यहाँ पर तेरहवां पद में, यदि मरे हुआ का पुनरुत्थान नहीं है तो मसीह भी जी नहीं उठा, और यदि मसीह नहीं जी उठा तो हमारा प्रचार भी व्यर्थ है और तुम्हारा विश्वास भी क्या है, व्यर्थ है। और हम परमेश्वर के झूठे गवाह ठहरे, क्योंकि हमने परमेश्वर के विषय में ये गवाही दी कि उसने मसीह को जिला दिया, यद्यपि नहीं जिलाया। यदि मरे हुए नहीं जी उठते, यदि मुर्दे नहीं जी उठते तो मसीह भी नहीं जी उठा, और यदि मसीह नहीं जी उठा तो तुम्हारा विश्वास व्यर्थ है और तुम अब तक पापों में फंसे हुए हो। वरन जो मसीह में सो गए हैं वे भी नाश हुए। यदि हम केवल इस जीवन में मसीह से आशा रखते हैं तो हम सब मनुष्यों से अधिक अभागे हैं। परंतु बीसवां पद, परंतु सचमुच में मसीह मुर्दों में से जी उठा है और जो उनमें सो गए थे वे उनमें पहला प्रतिफल हुआ। हम देखते हैं कि पुनरुत्थान मसीहत्व का या क्रिश्चियनिटी का पिनिकल पॉइंट है, सबसे ऊँचा पॉइंट है। अगर यीशु मसीह मुर्दों में से नहीं जी उठा तो मसीहत बेकार है। और इसीलिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम समझें कि यीशु मसीह का पुनरुत्थान बहुत इंपॉर्टेंट है। हम जीवते परमेश्वर की आराधना करते हैं, हम मरे हुए लोगों की आराधना नहीं करते हैं, जीवित परमेश्वर की आराधना करते हैं। सो पहला तथ्य हम देखते हैं, गेहूँ का दाना। आप जानते हैं अच्छी तरह से, जब तक दाना जमीन के अंदर नहीं जाता, जब तक वो मरता नहीं, तब तक वो फल नहीं ला सकता। यूहन्ना रचित सुसमाचार और उसका बारहवां अध्याय और चौबीस पद, बारहवां अध्याय और चौबीस पद क्या लिखा हुआ है? मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि जब तक गेहूँ का दाना भूमि में पड़कर मर नहीं जाता वह अकेला रहता है, परंतु जब मर जाता है तो बहुत फल लाता है। मेरे दोस्तों, मेरे मित्रों, प्रभु यीशु मसीह वो गेहूँ का दाना जो आपके और मेरे लिए मारा गया, जमीन के अंदर उसको गाड़ा गया, जी हाँ, लेकिन वो मर करके जी उठा। वो हम देखते हैं कि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा। और आपको पता है, इस जीवित, आ, जो कॉन्सेप्ट है, जो सिद्धांत है, उसी की वजह से आज हम, आप और हम जीवित हैं शारीरिक रूप से। अगर एक गेहूँ का दाना जब हम बोएँगे, अगर दस नहीं लाएगा उस, अ, वापस, तो फायदा क्या? एक से हमें दस दाने या बीस दाने मिलते हैं, इसी प्रकार से हमें खाना मिलता है। तो पुनरुत्थान हम नेचुरल वर्ल्ड में देखते हैं कि किस प्रकार से एक दाने से पचास दाने, सौ दाने निकलते हैं। इसीलिए तो किसान जाता है विश्वास के साथ, भाई कि मैं सौ अगर दाने डालूं जमीन में तो मुझे कम से कम, अ, एक हजार दाने तो मिलेंगे मिलेंगे। तो पहला तथ्य हम देखते हैं स्वाभाविक रूप से, नेचुरल। दूसरी बात हम देखते हैं प्रभु यीशु मसीह का जी उठना। मरने से पहले प्रभु यीशु मसीह ने एक बात कही जो मैं आपके सामने पढ़ना माँगता हूं। मैं पढ़ना माँगता हूं यूहन्ना उसका ग्यारहवां अध्याय और पच्चीसवां पद। ध्यान से सुनिए क्या लिखा हुआ है। जब वो लाजरस को जिलाने गया, उसने ये कहा, यीशु ने कहा, पुनरुत्थान और जीवन मैं ही हूं, जो कोई मुझ पर विश्वास करता है वह यदि मर भी जाए तो भी जिएगा। अभी वो लाजरस को जिलाने के लिए तैयार था, वो मर गया था, तीन चार दिन हो गए, उसमें से बदबू आ रही थी, लेकिन यीशु मसीह पुनरुत्थान है, यीशु मसीह जीवन देने वाला है मेरे दोस्तों। और उसने ये कहा कि जो अगर मर भी जाए वो जिएगा, और उसने फिर उसको जिलाया, उस मौत से निकाला। फिर हम देखते हैं पहला कुरिन्थियों पंद्रहवां अध्याय। मैं कई बाइबल के वर्सेस जो परमेश्वर का वचन है आपके सामने रखने की कोशिश कर रहा हूं ताकि परमेश्वर का वचन ही एक गवाह बन सके। पहला कुरिन्थियों पंद्रहवां अध्याय तीन से पांच क्या लिखा हुआ है? इसी कारण मैंने सबसे पहले तुम्हें वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुँची थी कि पवित्र शास्त्र के वचन के अनुसार यीशु मसीह हमारे पापों के लिए मारा गया, गाड़ा गया और पवित्र शास्त्र के अनुसार तीसरे दिन जी भी उठा और कई लोगों को वो दिखाई दिया। वो हमारा पहला फल है। और उसके बाद हम दूसरा फल जो हम सब लोग हैं हम आते हैं। और फिर हम देखते हैं उसने कई कन्विंसिंग प्रूफ भी दिया।
अरे साहब, प्रूफ भी तो होना चाहिए ना। अगर लॉ ऑफ द कोर्ट में अगर हम जाएँ तो वो पूछेगा आपसे, भाई क्या आपके पास कोई प्रूफ है? हैं? तो प्रूफ भी है साहब। प्रेरितों के काम उसका पहला अध्याय, ये प्रूफ हम दिखाएँगे आपको। प्रेरितों के काम उसका पहला अध्याय और तीन पद, क्या लिखा हुआ है? और उसने दुख उठाने के बाद बहुत से पक्के प्रमाणों से अपने आप को उन्हें जीवित दिखाया और चालीस दिन तक वह उन्हें दिखाई देता रहा और परमेश्वर के राज्य की बातें करता रहा। जीवित परमेश्वर, जीवित यीशु मसीह। सब लोगों ने आशा छोड़ दी थी, चेलों ने भी आशा छोड़ दी थी, लेकिन वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। और क्या है जो प्रमाण? पहला प्रमाण यह है कि पत्थर लुढ़का हुआ ऊपर की तरफ चला गया। वो पत्थर कई टन का होता था पुराने समय में, अपने आप ऐसे तो नहीं जा सकता था। परमेश्वर की सामर्थ्य ने उसको हटाया। दूसरी बात, यीशु मसीह जिस कपड़े में लपेटा गया था वो कपड़ा तो वहीं था जिसमें वो कब्र के ऊपर, लेकिन वहाँ से शरीर गायब हो गया, निकल गया है, और कपड़ा वहाँ पर रह गया। क्या प्रतीत होता है कि प्रभु यीशु मसीह शारीरिक रूप से जीवित हो उठा। फिर तीसरी बात, आपको पता है रोमन जो सोल्जर्स थे, चारों तरफ चार दस बारह लोग पहरा दे रहे थे, और उनका जो पहरा देना का मतलब है अपने जान से खिलवाड़ करना। अगर उनके पहरे के समय कोई कैदी भाग निकलता है तो जो सजा कैदियों को मिलनी थी वो उन सिपाहियों को मिलती। तो उन लोग अपनी जान के साथ ऐसे नहीं खेलना मांगते थे। लेकिन उन्होंने जब ये उस समय हुआ जब बहुत बड़ा भूडोल हुआ और प्रभु यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठे, और इस प्रकार से वो उन्होंने कई लोगों को दिखाई दिया। बल्कि मैं आपके लिए पढ़ना माँगता हूँ एक बहुत इंटरेस्टिंग बात। जब लेडीज़ जा रही थी, हमारे बहनें जा रही थी, वहाँ पर महिलाएँ जा रही थी यीशु मसीह को इत्र वगैरह डालने के लिए। मत्ती रचित सुसमाचार उसका 28 अध्याय और पहले कुछ पद। सब्त के दिन के बाद सप्ताह के पहले दिन पौ फटते ही मरियम मगदलिनी और दूसरी आ, मरियम कब्र को देखने आई। तब एक बड़ा भूकंप हुआ, क्योंकि परमेश्वर का एक दूत स्वर्ग से उतरा और पास आकर उसने पत्थर को लुढ़का दिया और उस पर बैठ गया। उसका रूप बिजली के समान और उसका वस्त्र हिम के समान उज्जवल था। उसके भय से पहरेदार कांप उठे और मृतक सम, समान हो गए। स्वर्गदूत ने स्त्रियों से कहा, मत डरो, मैं जानता हूँ कि तुम यीशु को जो क्रूस पर चढ़ाया गया था ढूंढती हो। वो यहाँ नहीं है, परंतु अपने वचन के अनुसार जी उठा है। आओ यह स्थान देखो जहाँ प्रभु रखा गया था।
और शीघ्र जाकर उसके चेलों से कहो कि वह मृतकों में से जी उठा है और देखो वो तुमसे पहले गलील को जाता है। मेरे दोस्तों, मेरे मित्रों, मेरे भाई बहनों, रिजॉइस, आनंद करिए, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा है। आज वह जीवित परमेश्वर है। पहली बात हमने तथ्य देखा, दूसरी बात हमने देखा यीशु का जी उठना देखा, तीसरी बात अब हमारे पास पुनरुत्थान की आशा है। आपके पास और मेरे पास पुनरुत्थान की आशा है। मतलब कहने का कि अगर जब हमारी मौत होती है और अगर हम प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं तो हम जीवित होंगे, जीवित हो जाएँगे। क्यों? क्योंकि हमारा मास्टर, हमारा बॉस, हमारा प्रभु जीवित है। यीशु मसीह आज जीवित है आपके लिए और मेरे लिए। आपके पास और मेरे पास ये आशा है। हमारे पास एक नई बॉडी होगी, एक नया शरीर होगा। मैं आपके लिए पढ़ूँगा पहला कुरिन्थियों उसका पंद्रहवां अध्याय बयालीस से उनचास पद। पहला कुरिन्थियों उसका पंद्रहवां अध्याय और उसका बयालीस से उनचास पद तक। सुनिए क्या लिखा परमेश्वर के वचन में। मुर्दों का जी उठना भी ऐसा ही है। शरीर नाशवान दशा में बोया जाता है और अविनाशी रूप में जी उठता है। वह अनादर के साथ बोया जाता है और तेज के साथ जी उठता है। निर्बलता के साथ बोया जाता है और सामर्थ्य के साथ जी उठता है। स्वाभाविक देह बोई जाती है और आत्मिक देह जी उठती है। जबकि स्वाभाविक देह है तो आत्मिक देह भी है। ऐसा भी लिखा है, प्रथम मनुष्य अर्थात आदम जीवित प्राणी बना और अंतिम आदम जीवनदायक आत्मा बना। परंतु पहले आत्मिक न था, परंतु स्वाभाविक था, इसके बाद आत्मिक हुआ। तो हम देखते हैं मेरे मित्रों यहाँ पर कि किस प्रकार से आप और मैं अंतिम दिन में या स्वर्ग में जीवित रहेंगे। और क्या लिखा हुआ है इक्यावन पर, देखो मैंने तुमसे ये भेद की बातें कह दी कि हम सब तो नहीं सोएँगे परंतु सब बदल जाएँगे। क्षण भर में पलक मारते ही अंतिम तुरही फूकी जाएगी और जो मुर्दे अविनाशी दशा में हैं वो उठाए जाएँगे और फिर हम बादलों में हमेशा जाएँगे। और वह नाश दे, नाशवान देह अविनाशी को पहन ले और यह मरणहार देह अमरता को पहन ले, और इस प्रकार से हम जीवित होंगे। और क्या लिखा हुआ है? हे मृत्यु तेरी जय कहाँ रही, हे मृत्यु तेरा डंक कहाँ रहा। और इस प्रकार से हम देखते हैं यीशु मसीह जैसा मुर्दों में से जी उठा है, हम भी वैसे ही जी उठेंगे। और परमेश्वर के वचन में लिखा है, इन बातों के द्वारा हम एक दूसरे को क्या करें? ढाढ़स बांधें।
ढाढ़स दें, इनकरेजमेंट दें। हम में से कई लोग ऐसे हैं जो विश्वासी हैं, जो मौत की नींद सो गए हैं, लेकिन जो जीवित हैं उनको हम आशा दें कि भाई एक दिन हम मिलेंगे, क्योंकि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा है तो हम भी जी उठेंगे और उसके साथ हमेशा हमेशा उसके साथ वो राज्य करेंगे। मैं पढ़ूँगा एक और पद, पहला थेसलोनियों चार अध्याय सोलह और सत्रह। पहला थेसलोनियों चार अध्याय सोलह और सत्रह। क्या लिखा हुआ है सुनिए। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, क्योंकि प्रभु आप ही स्वर्ग से उतरेगा, उस समय ललकार और प्रधान दूत का शब्द सुनाई देगा और परमेश्वर की तुरही फूकी जाएगी, और जो मसीह में मरे हैं वे पहले जी उठेंगे, तब हम जो जीवित हैं और बचे रहेंगे उनके साथ बादलों पर उठा लिए जाएँगे कि हवा में प्रभु से मिले और इस रीति से सदा प्रभु के साथ रहे। इसलिए इन बातों से एक दूसरे को क्या करें? शांति दें, इनकरेजमेंट दें। ये तो परमेश्वर का वचन कहता है ना। तो आइए चौथी बात और अंतिम बात की बात और चलें, पुनरुत्थान की सामर्थ। पहले हमने देखा पुनरुत्थान का तथ्य, दूसरा हमने देखा कि यीशु मसीह जी उठा, तीसरी बात पुनरुत्थान की आशा कि हम जी उठेंगे, और चौथी बात पुनरुत्थान की सामर्थ। जो सामर्थ प्रभु यीशु मसीह में पाई जाती है पुनरुत्थान के समय जी उठने की, वही सामर्थ आज आप में और मुझमें है जो प्रभु यीशु मसीह को प्यार करते हैं, जो प्रभु यीशु मसीह के चेले हैं। जी हाँ, पुनरुत्थान की सामर्थ। मैं आपके लिए पढ़ूँगा दूसरा कुरिन्थियों पांच सत्रह। दूसरा कुरिन्थियों पांच सत्रह। यहां पर इस प्रकार से लिखा हुआ है परमेश्वर के वचन में, इसलिए यदि कोई मसीह में है तो वह नई सृष्टि है, पुरानी बातें बीत गई, देखो वे सब नई हो गई। अब नई क्यों हो गई? क्योंकि प्रभु यीशु मसीह के जीवन का सामर्थ आप में और मुझमें है। इसलिए मेरा वो जो पुनरुत्थान, जो पुरा, पुराना वाला मनुष्य था ना, वो मर गया, वो मर गया। अब हम नए जीवन, नए जीवन की चाल चलें। एक और पद मैं आपके लिए पढ़ूँगा, फिलिप्पियों उसका तीसरा अध्याय और दस पद। फिलिप्पियों उसका तीसरा अध्याय और दस पद क्या लिखा हुआ है सुनिए, ताकि मैं यहां पर नौ पद से पढ़ूँगा। और मैं उसमें पाया जाऊँ, न कि अपनी उस धार्मिकता के साथ जो व्यवस्था से है, परंतु उस धार्मिकता के साथ जो मसीह पर विश्वास करने के कारण है और परमेश्वर की ओर से विश्वास करने पर मिलती है, ताकि मैं उसको और उसके पुनरुत्थान के सामर्थ्य को और उसके साथ दुखों में सहभागी होने के मर्म को जानूं और उसकी मृत्यु की समानता को प्राप्त करूं। जी हाँ, जिस आत्मा ने प्रभु यीशु मसीह को जिलाया, वही आत्मा मुझमें वास करता है, मुझे सामर्थ देता है और मुझे पाप के दलदल के कीचड़ में से निकाल करके मुझे जीवन देता है और आत्मिक रूप से मैं जीवित हो उठता हूं। रोमियो उसका आठवां अध्याय और ग्यारहवां पद। रोमियो उसका आठवां अध्याय और ग्यारहवां पद क्या लिखा हुआ है? और यदि उसका आत्मा जिसने यीशु को मरे हुओं में से जिलाया, जो तुम में बसा हुआ है, तो जिसने मसीह को मरे हुए में से जिलाया, वह तुम्हारी मरणहार देहों को भी अपने आत्मा के द्वारा जो तुम्हें बसा है जिलाएगा। हालेलुया। जैसे यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा, हम भी आत्मिक रूप से पाप में मरकर यीशु मसीह में नए जीवन जिए, नया जीवन आए। रोमियो उसका छठवां अध्याय आठ से ग्यारह। रोमियो की पत्री उसका छठवां अध्याय और आठ से ग्यारह क्या लिखा हुआ है? इसलिए यदि हम मसीह के साथ मर गए तो हमारा विश्वास यह भी है कि उसके साथ जिएंगे भी, क्योंकि हम जानते हैं कि मसीह मरे हुओं में से जी उठा और फिर कभी नहीं मरेगा। मृत्यु उस पर प्रभुता नहीं करती, क्योंकि वह जो मर गया तो पाप के लिए एक भी बार मर गया, परंतु जो जीवित है तो परमेश्वर के लिए जीवित है। ऐसे ही तुम भी अपने आप को पाप के लिए तो मरा, परंतु परमेश्वर के लिए मसीह यीशु में जीवित समझो। मेरे दोस्तों, लिखा हुआ है परमेश्वर के वचन में कि यदि कोई प्रभु यीशु मसीह में है, वो क्या है? नई सृष्टि है, नया, बिल्कुल नया, सब कुछ नया हो जाता है, है ना। मैं आपके लिए पढ़ूंगा और भी एक दो पद जो आपके इंकरेजमेंट के लिए, मेरे लिए बहुत अत्यंत आवश्यक है। कुलुस्सियों उसका तीसरा अध्याय, कुलुस्सियों उसका तीसरा अध्याय और पहले कुछ पद ध्यान से सुनिए। सो जब तुम मसीह के साथ जिलाए गए, जो प्रभु यीशु मसीह के साथ जिलाए गए, जो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास लाते हैं, प्रभु यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता माना है, उसको प्रभु कर, करके माना है। सो जब तुम मसीह के साथ जिलाए गए तो स्वर्गीय वस्तुओं की खोज में रहो, जहां मसीह वर्तमान है और परमेश्वर की दाहिनी ओर बैठा है। पृथ्वी पर की नहीं, परंतु स्वर्गीय वस्तुओं पर ध्यान लगाओ, क्योंकि तुम तो मर गए और तुम्हारा जीवन मसीह में के साथ परमेश्वर में छिपा हुआ है।
सो जब मसीह हमारा जीवन है प्रकट होगा, तब तुम भी उसके साथ महिमा सहित प्रकट किए जाओगे। इसलिए अपने उन अंगों को मार डालो जो पृथ्वी पर है, अर्थात व्यभिचार, दुष्, आज दुष्टता, दुष्कामना, बुरी, बुरी लालसा, लोभ, जो मूर्ति पूजा के बराबर है, ये सबको मार करके जो पवित्र आत्मा का फल है, नए जीवन का फल है, वो हम प्राप्त करें। परमेश्वर के वचन में लिखा हुआ इफिसियों पाँच अठारह में, यदि पवित्र आत्मा हमारे जीवन में है, यदि पवित्र आत्मा का नियंत्रण मेरे जीवन में, आपके जीवन में है, तो हमें नई आशा, नया जीवन, नया व्यवहार, नई मानसिकता देगा। इफिसियों पाँच अठारह क्या लिखा हुआ है, मैं आपके लिए पढ़ता हूँ। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, और दाखरस से मतवाले न बनो, क्योंकि इससे लुचपन होता है, पर पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होते जाओ और आपस में भजन, स्तुति गान और आत्मिक गीत गाया करो और अपने अपने मन में प्रभु के सामने गाते और स्तुति करते रहो और सदा सब लोग के लिए हमारे प्रभु यीशु मसीह के नाम से परमेश्वर पिता का धन्यवाद करो। जब मैं और आप मेरे मित्रों परमेश्वर की आत्मा में भरे रहते हैं, उसकी आत्मा में नियंत्रित रहते हैं, मेरी मानसिकता, मेरा, मेरा विवेक, मेरा पूरा व्यक्तित्व जब पवित्र आत्मा में भीग चुका होता है, तो पवित्र आत्मा के फल आपके और मेरे जीवन में आते हैं। गलातियों उसका पांच, पांचवा अध्याय और उसका आ, आगे की पदों को पाँच, बाईस और तेईस में क्या लिखा हुआ है? ये नए जीवन, नए जीवन का चिन्ह है दोस्तों, आत्मा का फल। यदि नए जीवन हमारे जीवन में है, जैसा प्रभु यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा, और जिस प्रकार हम जब प्रभु यीशु मसीह को अपनाते हैं, उसको ग्रहण करते हैं, तो हमारे जीवनों में नए जीवन का फल आना चाहिए। और ये फल क्या है? गलातियों पाँच बाईस, पर आत्मा का फल प्रेम, आनंद, शांति, धीरज और दया, भलाई, विश्वास, नम्रता, संयम है। ऐसे ऐसे कामों के विरोध में कोई व्यवस्था नहीं। और जो मसीह यीशु के हैं, उन्होंने शरीर को अपनी लालसाओं और अभिलाषाओं समेत क्रूस पर चढ़ा दिया। यदि हम आत्मा के द्वारा जीवित हैं तो आत्मा के अनुसार चले भी, और घमंडी होकर एक दूसरे को न छेड़ें और न एक दूसरे से डाह करें। ये परमेश्वर का वचन है मेरे दोस्तों, मेरे मित्रगणों, मेरे भाई बहनों।
क्या आपका जीवन, मेरा जीवन परमेश्वर की आत्मा से जीवित है? है? बहुत इंपॉर्टेंट बात है। हमारे, हम, हमारे जीवनों से पहले कई ऐसे जीवन चले गए। D L Moody, William Carey, Sadhu Sundar Singh, Pandita Ramabai, Billy Graham, Graham Staines. आप और मैं, हमारे पास जीवन की आशा है। क्या आप ये जीवन की आशा दूसरों को बताएँगे, दूसरों के साथ शेयर करेंगे, ताकि वे भी आपके साथ अनंत जीवन के सहभागी हों? मेरे मित्रों, आइए हम दूसरों के साथ ईस्टर का मैसेज शेयर करें। हमने देखा पुनरुत्थान के तत्व हैं, और हमने देखा कि इतना इंपॉर्टेंट है जीवित होना। हमने देखा कि कैसे प्रभु यीशु मसीह मुर्दों में से जीवित हो उठा। अब हमारे पास आशा है कि हम भी जीवित होंगे। मौत हमारा अंतिम पड़ाव नहीं है, बल्कि मौत जीवन की शुरुआत होगी, विशेष करके उन लोगों के लिए जो प्रभु यीशु मसीह के हैं, उनके चेले माने जाते हैं, उनके अनुयायी हैं, उनको अपने दिल, दिमाग, व्यक्तित्व से प्रेम करते हैं। आप भी ये वचन लीजिए, आप अपने जीवन में बोइए और दूसरों के लिए एक आशीष का कारण बने। तभी हम कह सकते हैं हैप्पी ईस्टर, तभी हम कह सकते हैं अरे साहब ईस्टर मुबारक हो, तभी हम कह सकते हैं ये ईस्टर का दिन, ये पुनरुत्थान का जिन दिन मेरे लिए आशीष का दिन है। ऐसा ही हो। आमीन।